उत्रा खंडी पर वसी भैबंदूं जीरया जागीरया नागी बडुली उत्रा खंडी पर वसी भैबंदूं जीरया जागीरया नागी बडुली मेरा नाकपूर बम वाला है यहां पर पूरा टनकपूर difी मेरा आज का टूर की मैं वाला लोकेशन कर लेता हुं यह रोड मेरी जाती है यह आगे बूम के लिए जाती है और बूम से आगे पूर्णागरी जो मंदिर है जो सभी लोग लग जाते हैं hela allez सो गाइस लेट्स मूव इंजोई कीजिए और मैं आपको फूम तक कैसा क्या है अर्याली रोड की कंडिशन और इन्वार्मेंट कैसा यहां का वो दिखा देता हूं और यहां से इस गेट से स्टार्ट होता है और यह पीछे मेरा गेट है मैं थोड़ा आगे खड़ा हूं और म सब्सक्राइब है यह रोड के लिए जाती है और उससे आगे खोड़ा गरीवी तो जादा यार इस तरह से एक हाथ में कैमेरा दूसरे हाथ पर है वह अन्य हाथ से वनलब गाड़ी चलाना ठीक नहीं है जो सेफ नहीं है कि ब्रिज के पास महुंचा हूं यह अभी नीचे से छोटा सा नाला निकलता है तो यहां पर भीज बना हूँ है और मेरे राइट हेंड में इस तरह से गा आऊ है और लेफ्ट हेंड में यह पूरा जंगल और आगे चंपावत अलमोडा वाला पहाड़ और मैं आगे से यहां से आगि क्योड़ को आगे यहां पर कुछ इस तरह का स्लोपिंग आएगा यह देख सकते हैं यहां का लोकेशन जो रियली इस आउट स्टेंडिया यह आगे शाहिद जहां पे लाइस बनाते है उसके लिए रोड जाती है और यह पूरा परसाथ में तो काफी बड़ा नदी आजाती है क्यों अंकल यहां पर यह साथा ही है आगे जाकर शार्दा नदी जो में नदी पहती है आगे जाकर तो यह इस तरगा लोकेशन है आगा और आगे जाएंगे हम भूम आएगा मंदिर है वहाँ पे और उससे आगे जाएंगे और मेरे पीछे भी यह अंकल बैटे में तो यह भी आगे तक जा रहे हैं शाहिद मंदिर के लिए ये गाँ ये गाँ है जो गाँ का नेम पहरे तो यारा होटल नेम देख लीज़े और ये लेफट हैंड मेरे को इसलिए अच्छा लगता है क्योंकि सुहावन है अना पर पेड़ पहुंद है अंकल यह वाला तो नहीं है आपका उससे आगे तो इनको इस पहुंचने अंकल पीछे वैटे ही यह देखे यह पीली पीट से आया है आगे पुर्णा किरी मंदिर के लिए जा रहे हैं आगे इनके लोग हैं तो साथ साथ चलने हमके साथ खत्रा है इस तरह से एक हाथ से गाड़ी चलाने में लेकिन थोड़ा बहुत संबल के कभी कबाद चला लेना चाहिए अब जैसे आगे गाड़ी आ रही है और कभी अगर टूर हो ना दो लोग होने चाहिए सब साथ एक गाड़ी चला रहा हो दूसरा निश्यंत रोकर वीडिय को शूट कर सकते हैं यहां पर मुझे पस एकी रेगलर्ली आम टेलिंग यू बस एकी चीज अच्छा लगता है विच इस ग्रीनी प्लेस इस और इन्वार्मेंट बहुत खुपसरत है बहुत भूम टेंपल तीन किलुमेटर यहां से अभी बोर्ट पे लिखा हुआ था तो आगे क्या लिखा हुआ निरंग कारी के रहाना शॉप बूम तक ही शायद पाइटिन सो में जाओंगा अगर उस से आगे अगर पूर्णा के रिए बीचे अंकल बैटे हुए यह कह रहें कि यार तीन से चार शायद उधर मेडिकल शॉप है देखते हैं अगर होगा तो जान अरियाली अरियाली चंगल वाओ उत्राखंडना स्वर गया रियली मुझे बहुत पसंद है और यह मेरे अभी मैं रोड पे रुपकर शूट कर रहा वीडियो मेरे राइट हैंड का है यह पूरा नेपाल का दाएरा जो पाड अंकल नेपाल है वो नेपाल का तो ऐसा है तो बूपला नेपाल में आगे जो पाड नेपाल का दिखाए दे रहा है और बीच में नदी बहती है शार्दा नदी और आगे चोटा मोटा गाहां सामने हमारा आगे बूम और पुणागिरी के लिए और मेरे वही राइट लाइट में जंगल है जंगल बहुत कतरना यहां का अब देखते हैं आगे की और बढ़ते हैं और मेडिकल मेरे को मेन क्या की मेडिकल और क्लिनिक जो होते हैं वहां मेरे को विजिट करना होता है यह है बूम लोकेशन यहां पर लोग ठहरते हैं उपर मंदिर जाने से पहले यहां पर नास्ता आस्ता खिचडी करके अपना नि आभी पहुँचाओं बूम का जो नीचे नदी किनारे वाला लोकेशिन है और ये पूरा लोकेशिन बूम के अंदर आता है आगे मैंने पता गया था कि बूम से आगे कोई medical या जो कुछ है तो नहीं तो लोगों ने कहा कि नहीं वहां तो कुछ नहीं है और यहां से मुम में ही तिन्चार मेडिकल या क्लिनिक वही है तो मैं उनी से मुलाकात करूँगा और उससे पहले मैं अपना वीडियो शूट कर लूँ यह देख रहे हैं आप यह सामने वाला जो पहाड है वह नेपाल का आतापूर ताइरा और बीच में काली नदी पहाड उसे होते वए यह काली नदी बहरी है आगे जाकर इसको शारदा भी कहते हैं आगे जाकर तरह शेतर है वो सामने टनकपूर दिखाए दे रहा है टनकपू और नदी का बहाव अभी इस समय देख सकते हैं हाँ नदी और आलवेस तेजी रहता है और नदी से कभी खिलवार ना करें जो भी प्लेन शेत्र से एरिया से आ रहे हैं यह है बूम के जो नदी साइड वाला एरिया जहां पर मैं इस समय आया हूँ मेरी बैक साइड में देख से का मेरी फ्रेंट में कुछ ऐसा है और जितने भी वीवर से आयें देखें और जगे का लोग तो उठाएं यार इस ब्यूदिवल प्लेस यहां की सबसे अच्छी बात यह है कि अगर कोई यहां पर घूमने आ रहा है तो यह न सोचे कि यार सभी जगे तो जंगल इस तरह से दिखाए दे रहे हैं खाने पेने का कुछ इंतजाम होगा और नहीं होगा तो खाने पेने का इंतजाम है इतना है कि लोग एजली आर खा लेते हैं ढाबे हैं चड़च़ रेस्टोरेंट है तो वहां पर साधा भहजन मिलेगा कोई下 मुध मर्ट वाला आपको जो घर खाने किसी को तो मेरी साबबसे टनकपूर जो मार्केट हां मिलेग weet पूरा मंदिर वाला location है ये बूम आगे मंदिर है आगे पुलिस चौकी भी है और पुलिस चौकी के साथ उसाथ बूम मंदिर है वो भी मैं दिखा दिता हूँ और अगर आगे जाएंगे तो पूर्णागरी मंदिर आता है तो इस वजह से यहां पर कोई इस तरह का जो नॉन् यह कॉनर से लेकर सामने समगा तक और इसके अंदर डिखा दे रहे यह मंदिर का ही टैंपल कहीं है अभी मेरें पास टाइम तो नहीं अंदर जाने तो मैं फ्रंट जो गेट है वहाँ से आपको मंदिर का एक बार नजारा दिखा देता हूं ताकि जो भी आए वो उनको समझ रहा है कि हाँ यहाँ पर मंदिर है कुछ ऐसा है यह है कुछ मंदिर करना जारा ऐसा और इंसाइड शायद अभी कुछ डेज है इसका उपेर होने का तो अभी तो कुछ ऐसा दिखाए तो देनी रहा है यह रहा है यह है बूम मंदिर बूम जगे का नेम है और यहां की घर्यालिया आप लोग ने देख ली सभी कुछ तो आगे जाकर आज का टूर ब्लॉक खत्म करते हैं तो आज का टूर तो खतम हो गया आज का टूर यही था कि बूम का जो मेरा लोकेशन था वो पूरा लोकेशन टूर मैंने पूरा कर लिया अब वापस चलते हैं अगर आज का यह बूम वाला लोकेशन अच्छा लगाओ तो लाइक शेयर सब्सक्राब ज़रू करें बाकी वोल मीट यो नेक्स वीडियो तब तक के लिए बुट बार एंड तैंक यू सो माच